केप बफलो को यह पता नहीं होता कि किस पर हमला कर सकते है और किस पर नहीं इसलिए तो यह सब पर हमला कर देते है जैसे कि यहाँ पर हाथी पर हमला कर दिया और यहाँ तो हिपो से ही लड़ने चला गया इस वीडियो में तो इसने राइनो के साथ ही पंगा ले लिया लेकिन क्या राइनो से छोड़ देता? नहीं वही एक बाइसन उतना खतरनाक नहीं होता जब ये किसे इंसान पर हमला करता है तो वो जमीन पर लेट कर ही अपनी जान बचा सकता है लेकिन केप बफलो के सामने ये ट्रिक काम नहीं करेगा केप बफलो बाइसन से कुछ ज़्यादा ही एग्रेसिव होता है क्योंकि ये अक्सर शेर जिसे खतरनाक शिकारियों से घिरे रहते है जबकि बाइसन का सामना भेडियों से होता है जो कि शेर की तुलना में कम खतरनाक होते है इसलिए केप बफलो के जीतने के चांस ज्यादा है आपको इस बारे में क्या लगता है